हेलो दोस्तों, नमस्कार। Vimlesh Sir Official चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग मिशन chandrayaan 3 से के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, मिशन chandrayan 3 कब लॉन्च किया गया था? तो मिशन chandrayan 3 जो लॉन्च किया गया था वो 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसे chandrayaan 3 का चाँद पर खोजबीन करने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा तैयार किया गया तीसरा चंद्र मिशन है। इसमें चंद्रयान 2 के समान एक लैंडर और एक रोवर है, लेकिन इसमें ऑर्बिटर नहीं है, क्योंकि ऑर्बिटर नहीं लगाया गया है, चूँकि चंद्रयान 2 में ऑर्बिटर जो लगाया गया था वो अभी वर्क कर रहा था। chandrayaan 3 का लॉन्च सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से 14 जुलाई 2023 को भारतीय समयानुसार दो बज के तेईस मिनट में प्रक्षेपण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayaan 3 के चंद्रमा की सतह पर कब लैंड किया है? तो ये 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा की सतह पर लैंड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिशन chandrayaan 3 कहाँ से लॉन्च किया गया है? आपका मिशन chandrayaan 3 जो लॉन्च किया गया है वो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से किया गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इससे इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट देखते हैं। जैसे मिशन chandrayaan 3 का लॉन्चिंग जो हुआ था वो 14 जुलाई 2023 को हुआ था, दो बज के पैंतीस मिनट पर। chandrayaan 3 भारत का तीसरा चंद्रयान मिशन है और जुलाई 2019 के चंद्रयान 2 का अनुवर्ती है, जिसका उद्देश्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक रोवर भेजना था। इस मिशन का उद्देश्य चंद्रमा की संरचना एवं बेहतर ढंग को समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिशन chandrayaan 3 के सफल लैंडिंग के बाद भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला कौन सा देश बन गया है? तो अभी ये पहला देश बन गया, option A right answer. Next question, chandrayaan 3 कहाँ पर लैंड करना है? तो chandrayaan 3 को दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करना है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayaan 3 किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो chandrayaan 3 जो अभी लॉन्च किया गया है वो L V M three M four से लॉन्च किया गया है, option C right answer. chandrayaan 3 को L V M three M four rocket launch से किया गया है। इससे पहले G S L V M K three के नाम से जाना जाता था। एल वी एम का फुल फॉर्म होता है लॉन्च व्हीकल ऑफ मार्क, पूरा नाम है जो आपका दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayaan 3 mission के नेतृत्व किसने किया है? तो अभी सीतू, सी रितु करिधल ने अभी chandrayaan 3 का नेतृत्व किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayaan 3 mission के नेतृत्व में सी रितु करिधल के द्वारा किया गया है। इनका जन्म 1975 में लखनऊ में हुआ है। रितु करिधल मिशन chandrayaan 2 का निर्देशक रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayaan 3 का मिशन का निर्देशक कौन है? तो chandrayaan 3 का निर्देशक जो है वो मयिलसामी अन्नादुरई है। Option A right answer. Next question से पहले कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं। मिशन का निर्देशक जो है एस मोहन कुमार हैं। एसोसिएटेड मिशन ऑफ निर्देशक जो हैं वो जी नारायण जी हैं। परियोजना निर्देशक जो हैं पी वीरमुथुवेल हैं। वाहन निर्देशक जो हैं बीजू सी थॉमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayaan 3 का मिशन लॉन्च करने में कुल कितना खर्च आया है? तो अभी chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया था, इसका अभी जो खर्च हुआ है वो खर्च हुआ है 615 करोड़। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चंद्रयान 1 का लॉन्च करने में 386 करोड़ का खर्च हुआ था। चंद्रयान 2 का लॉन्च करने में 978 करोड़ खर्च हुआ था और chandrayaan 3 का जो खर्च करने में हुआ है वो 615 करोड़ हुआ है। दोस्तों यहाँ से एक क्वेश्चन निकलता है कि सबसे कम खर्च किस में हुआ था, तो चंद्रयान 1 में, और सबसे ज़्यादा जो खर्चा हुआ था वो चंद्रयान 2 में खर्च हुआ था। chandrayaan 3 में देखा जाए तो चंद्रयान 2 की तुलना में chandrayaan 3 की जो खर्च हुई है वो सब कम हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसरो ने chandrayaan 3 के मिशन में कौन से तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित किए हैं? चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। चंद्रमा की सतह पर एक सुरक्षित और नरम लैंडिंग का प्रदर्शन के लिए, जी हाँ ये सही राइट आंसर है। चंद्रमा पर रोवर को घुमाने की क्षमताओं को प्रदर्शन करने के लिए, जी ये भी राइट आंसर है। वैज्ञानिक अवलोकनों का प्रदर्शन करने के लिए राइट आंसर है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी नंबर सही, यानी इन उपयुक्त सभी। चंद-, अ, mission chandrayaan 3 का भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन होगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला जो चंद्रमा मिशन हुआ था वो 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। दूसरा का मिशन जो लॉन्च किया गया था वो 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। और तीसरा का जो हुआ था वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको वी वी आई मार लीजिएगा। ये जो लॉन्च किया गया था ये लॉन्च किया गया था 14 जुलाई 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, mission chandrayaan 3 का थीम क्या है? तो mission chandrayaan 3 का मी-, अ, जो थीम है वो थीम है साइंस ऑफ द मून। आपका राइट आंसर हो जाएगा option A. Next question, mission chandrayaan 3 का लैंडर का क्या नाम है? तो मिशन जो chandrayaan 3 का जो लैंडर है वो लैंडर का नाम है विक्रम नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, mission chandrayaan 3 के रोवर का क्या नाम है? तो रोवर का जो नाम है वो प्रज्ञान नाम है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इससे, अ, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं, जो mission chandrayaan 2 भेजा गया था उसका भी लैंडर और रोवर का सेम नाम था जो mission chandrayaan 3 का नाम है। Next question, rocket woman of India के नाम से किसे जाना जाता है? रितु करिधल को रॉकेट वोमेन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है?
आपका राइट आंसर हो जाएगा option A K Sivan. K Sivan ji को रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। Moon of the man of India के नाम से जानने के लिए कौन से हैं? आपका राइट आंसर हो जाएगा option C Mylswamy Annadurai. Right answer हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayan 3 के अभियान के परियोजना में निर्देशक यानी प्रोजेक्ट डायरेक्टर जो थे वो कौन थे? आपका राइट आंसर हो जाएगा option A P Veeramuthuvel. Next question, Chandrayaan 1 के अभियान के परियोजना के निर्देशक जो थे मियालसामी अन्नादुराई थे। चंद्रयान 2 के अभियान में परियोजना के निर्देशक जो थे वो एम विनीता जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, mission chandrayaan 3 को लॉन्च किसने किया है? अभी हमारी जो भारत की इसरो है उसने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आ, इसरो का फुल फॉर्म जो हुआ वो फुल फॉर्म है Indian space research research organisation, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। स्थापना हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। मुख्यालय जो है वो बेंगलुरु में है, वो कर्नाटक में है। अध्यक्ष जो अभी 2023 में जो अभी वर्तमान में है वो ए सोमनाथ जी हैं। पहले अध्यक्ष जो थे वो थे विक्रम साराभाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayan 3 में इनमें से कौन, इनमें से क्या नहीं है? तो लैंडर तो है, रोवर भी है, लेकिन ऑर्बिटर नहीं है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ऑर्बिटर जो है वो चंद्रयान 2 का ही अभी काम कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रयान 2 में लैंडर और रोवर और ऑर्बिटर था। chandrayan 3 के लिए ऑर्बिटर नहीं बनाया गया क्योंकि चंद्रयान 2 का ऑर्बिटर पहले से ऑर्बिट में मौजूद है, जरूरत पड़ने पर इसी का इस्तेमाल किया जाएगा। और chandrayan 3 में ऑर्बिटर के बजाय स्वदेशी प्रोपलेशन ऑफ मॉड्यूल का यूज किया गया है। chandrayan 3 में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद भारत, भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला वाला कौन सा देश बन गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayan 3 के मिशन में इस्तेमाल हुआ रॉकेट एल वी एम थ्री का कुल वजन कितना है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि उनचालीस सौ के जी है। इससे रिलेटेड देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो कि इसका जो है मॉड्यूल का है वो इक्कीस सौ अड़तालीस है, लैंडर मॉड्यूल है वो सत्रह सौ बावन के जी का है, रोवर जो है छब्बीस के जी का है। तो टोटल जो होता है जो उनचालीस सौ छब्बीस के जी हो रहा था, लेकिन अप्रोक्स में माना गया है कि उनचालीस सौ के जी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र तक क्षेत्र की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कौन करेगा? ऑर्बिटर करेगा, विक्रम लैंडर करेगा या प्रज्ञान करेगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विक्रम लैंडर।
Next question, propulsion of module में चंद्रमा की ऑर्बिट में ऑर्बिट से पृथ्वी के स्पेक्ट्रल उत्सर्जन और ध्रुवीय मीट्रिकल माप का अध्ययन करने के लिए कौन सा उपकरण लगाया हुआ है? आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, SEP. SEP लगाया गया। सेप का फुल फॉर्म देखते हैं। सेप का फुल फॉर्म होता है spectropolarimetry of habitable planetary earth. Next question, lander प्लेंड में तापीय चालकता और तापमान के मापने के लिए कौन सा उपकरण लगाया गया है? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चास्टे। चास्टी का फुल फॉर्म देखते हैं, Chandra surface thermophysical experiment. Next question, landing स्थल के आसपास भूकंप गतिविधियों को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया गया है? दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, I L S A. I L S A का full form instrument for lunar seismic activity. Next question, plasma घनत्व और इसकी विविधताओं का अनुमान लगाने के लिए कौन सा यंत्र लगाया हुआ है? आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, L P. L P का full form Langmuir probe. Next question, lander स्थल के आसपास मौलिक संरचना प्राप्त करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया गया है? तो देखते हैं ऑप्शन देखते हैं, alpha particle x-ray of spectrometer यानी ए पी एक्स सी ये लगाया हुआ है। लेंजर इंडुस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप ये भी लगाया हुआ है, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इनमें से दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा की शांतिपूर्ण मानव और रोबोटिक खोज के उद्देश्य से किसे किसके नेतृत्व में आर्टेमिस समझौते का शुरू किया गया है? तो अभी ये अमेरिका से यानी यूएसए के द्वारा समझौता किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्टेमिस समझौते के संबंध में चंद्रमा से है। भारत ने chandrayaan 3 का लॉन्च से पहले 2020 में आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जो यूएसए से संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayaan 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का क्या नाम है? आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, C E twenty cryogenic engine, यानी सी ई का फुल फॉर्म हुआ cryogenic engine. Next question, chandrayaan 3 में कितने मॉड्यूल है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 3 स्टार मार लीजिएगा। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 3 मॉड्यूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, chandrayaan 3 के मॉड्यूल में प्रोपल्शन मॉड्यूल, लैंडर मॉड्यूल और रोवर है। प्रोपल्शन मॉड्यूल अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाले यान का पहला हिस्सा होता है, जिसे प्रोपल्शन मॉड्यूल कहा जाता है। यह किसी भी स्पेसशिप के उड़ान भरने के लिए ताकत देता है। लैंडर मॉड्यूल chandrayaan 3 का दूसरा और महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसे चंद्रमा पर उतारा जाएगा। रोवर को चंद्रमा की सतह पर सही तरीके से पहुंचाने की जिम्मेदारी इसी की होती है। और रोवर का देखते हैं, चंद्रयान का तीसरा हिस्सा जो है वो रोवर है, जो लैंडर के जरिए चंद्रमा की सतह पर उतरेगा और फिर मोमेंट की जानकारी को जुटाकर धरती पर भेजेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, chandrayaan 3 के लैंडर में कितने थ्रोटल सक्षम इंजन है? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 4 थ्रोटल सक्षम इंजन लगाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अभी इसरो का जो अध्यक्ष है वो है S Somanath ji. Next question, Chandrayaan 1 के मिशन में कब लॉन्च किया गया था? तो चंद्रयान 1 जो था वो लॉन्च किया गया था, आपका ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर बी, 22 अक्टूबर 2008 को चंद्रयान 1 मिशन का लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट, चंद्रयान 1 के किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो वो लॉन्च किया गया था P S L V X L C eleven के। चंद्रमा 1 की लॉन्चिंग के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? तो जी माधवन थे। किस चंद्रयान मिशन में चंद्रमा की पानी के अणुओं को प्रमाण मिले था? तो वो मिला था चंद्रयान 1 में ही मिल गया था कि वो पानी की अणु वहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रयान 2 के मिशन को कब लॉन्च किया गया था? मैंने अभी पीछे क्वेश्चन में बताया कि चंद्रयान 2 का जो मिशन होता वो लॉन्च किया गया था 22 जुलाई 2019 को ही लॉन्च किया गया था। Right answer option A. Next question, Chandrayaan द्वितीय मिशन 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। इसे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया है। मिशन चंद्रयान 2 में लैंडर का नाम था विक्रम और मिशन रोवर का जो नाम था वो प्रज्ञान नाम था। चंद्रयान 2 में लैंडर द्वारा चंद्रमा की सतह पर 2.1 किलोमीटर दूर पास पहुंचने के लिए कुल कितना समय लगा था? तो 48 दिन का समय लगा था। चंद्रयान 2 में मिशन के स्थापित प्रज्ञान रोवर कितने पहिए थे? तो उसमें पहिए जो लगाया हुआ था वो 6 पहिए लगाया हुआ था। चंद्रयान 2 में अभियान में भारत के किस शक्तिशाली रॉकेट को लॉन्च किया गया था? तो G S L V mark three का उपयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने पहला रॉकेट लॉन्च कब किया था? तो भारत ने सबसे पहला रॉकेट जो लॉन्च किया था 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को। आपको यानी राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं दोस्तों, chandrayaan 3 mission के लॉन्च के समय भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश की यात्रा पर थे? यानी कि जब चंद्रयान 3 का लॉन्च किया गया था उस टाइम में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो फ्रांस के दौरे पर थे, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चंद्रमा से अब हम लोग चंद्रमा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। चंद्रमा से परावर्तित रोशनी पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? तो 1.28 सेकेंड या 1.3%। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा का व्यास जो है वो three three thousand four hundred seventy five kilometre है। चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना गुना है? तो वन बाई सिक्स गुना। चंद्रमा के पृथ्वी से जो किलोमीटर है वो कितना है? तो 3,84,400 किलोमीटर। सबसे पहला चंद्रमा पर धरातल पर उतरा मानव यानी अंतरिक्ष यान में कौन सा था? वो अपोलो 11 जो भेजा था नासा ने उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। सबसे पहला मानव रहित अंतरिक्ष यान चंद्रमा के धरातल पर कब उतारा गया था? तो 1966 में सोवियत संघ ने उसे भेजा था लूना 2 को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हम चंद्रमा के धरातल पर कितने प्रतिशत भाग को देख सकते हैं? तो हम लोग चंद्रमा को उनसठ परसेंट भाग को ही देख सकते हैं। चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो नील आर्मस्ट्रांग थे, जो कि अपोलो 11 से मिशन उन्नीस सौ उनहत्तर में गए थे। चंद्रमा किसका प्राकृतिक उपग्रह है? तो पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं सेलेनोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो टेस्ट है वो आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि chandrayaan 3 कहाँ पर लैंड किया गया था। इसमें से देख के ऑप्शन आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे। chandrayan 3 किस रॉकेट लॉन्च से किया गया था ये भी आपको कमेंट करना है। अगर दोस्तों हमारी वीडियो आप सभी को अच्छा लगता है तो आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें और pdf के लिए हमारे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।